हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सत्येंद्र और स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आपने सुना ही होगा कि engineering drawing का जो पेपर होता है काफ़ी हार्ड पेपर आता है और ऐसे पेपर परीक्षाओं में पूछे भी जाते हैं और कुछ आपको ऐसे भी क्वेश्चन दे दिया जाता है जो आपको ऐसे अनुभव करके बनाना होता है चित्र, ठीक है। तो इसी वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे और कैसे क्वेश्चन आता है, कैसे आप इसको सॉल्व करेंगे, आपको इसी से संबंधित जो भी क्वेश्चन हमारे पास उपलब्ध है आपको इसमें प्रोवाइड कराए हैं, ठीक है। तो ये electrician Ncvt engineering fourth semester का एग्जाम जो engineering drawing का होने वाला है उससे संबंधित क्वेश्चन है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन पे। क्वेश्चन नंबर वन दिया है कि चित्र में प्रदर्शित आरेख का नाम बताना है, ठीक है। आपको चित्र पूरा दिखा देते हैं। ये जो चित्र है आपके सामने, इसमें आपको इस आरेख का नाम बताना है, ठीक है। तो आप पहले चित्र देख लीजिए। देखिए ये चित्र किसका है, देखिए दस एम्पियर दिया है, चार सौ दे दिया है और दो सौ तीस वोल्ट और दस एम्पियर की ये है, ठीक है। और आपको ऑप्शन है, देखिए ऑप्शन आपको है star connection, parallel connection, delta connection, ठीक है। तो इसमें आपको आप बता देते हैं कि स्टार कनेक्शन आएगा। दोस्तों मैंने ये जो आपको drawing का पेपर बनाया है एक क्वेश्चन की तरह बनाया है ताकि आपको इसका आंसर भी पता चल सके और साथ ही आपको ऐसे क्वेश्चन बनाने के भी आ सकते हैं drawing में, ठीक है। तो drawing में आप स्टार कनेक्शन कैसे बनाएंगे आप देख लीजिए, ठीक है। तो ये रहा आपका स्टार कनेक्शन का एक वॉलपेपर के रूप में है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं। दूसरा क्वेश्चन है दोस्तों, और आज शाम दोस-, दोस्तों चार बजे आपको इलेक्ट्रीशियन drawing engineering drawing का आपको पेपर प्रोवाइड किया जाएगा और उसमें आपको सारे हल के साथ कैसा पेपर आता है, आपको कैसे इसको सॉल्व करेंगे, क्या क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। तो आज शाम को आपको चार बजे इसका पेपर प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है। तो आप देखना ना भूलिएगा। क्वेश्चन नंबर दूसरा है दोस्तों कि फ्लक्स की इकाई है, तो फ्लक्स की इकाई वेबर होती है, आप सभी को मालूम होना चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री कि वायरिंग की लूपिंग विधि का उपयोग सामान्यतः किसके लिए किया जाता है। तो वायरिंग के जो लूपिंग विधि है ये घरेलू वायरिंग के लिए किया जाता है, ठीक है। तो ये हमारा ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार है दोस्तों कि दोनों दिशाओं में कार्य करने वाला डायोड कहलाता है, अर्थात ये डायक डायोड जो होता है ये दोनों दिशाओं में कार्य करता है। अर्थात जो डायोड होता है, अर्थात जो डायोड होता है दोस्तों ये एक दिशीय युक्ति होता है, लेकिन एक ऐसा डायोड है जो दोनों दिशाओं में कार्य करता है। लेकिन जो ये आपको डायोड का चित्र दिखा रहा है ये ऐसा डायोड है जो एक ही दिशा में इसका प्रोवाइड होता है। अर्थात जो इसमें हम यदि लाइन देंगे तो ये फिर एक ही दिशा में चलेगा, ये रिवर्स नहीं आएगा, ठीक है। तो ये डायोड होता है। लेकिन इसमें आपको पूछा है कि दोनों दिशाओं में कार्य करने वाला डायोड कहलाता है, तो ये डायक डायोड कहलाता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर चार का आंसर जो आपका तीसरा है ये आंसर सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पाँच है दोस्तों देखिए चित्र के अनुसार है कि स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर के भाग ए का नाम बताइए। दोस्तों मैंने इस क्वेश्चन के हिसाब से बनाया है, आपको परीक्षा में ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर का चित्र बनाए, ठीक है। तो मैंने आपको चित्र भी प्रोवाइड कर दिया, इस तरह आपको दो क्वेश्चन प्रोवाइड हो सकते हैं, हो गए। तो ये आपको स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर का चित्र है, आप कैसे बनाएंगे आप एक बार देख लीजिए। चित्र बनाना तो ज़रूरी है दोस्तों, और इसके साथ साथ आपको इसका डायग्राम का डायमेंशन भी करना ज़रूरी है कि ये किस चीज़ का चित्र है, ठीक है। ये भाग जो है इसका भाग का नाम भी लिखना पड़ेगा कि ये भाग कौन सा है और ये भाग कौन सा है, ठीक है। तो आप चाहे तो किताब से भी देख सकते हैं या गूगल से भी आप इसको डाउनलोड करके देख सकते हैं कि कौन सा क्या भाग है, ठीक है। और नहीं तो शाम को मैं आपको ऑलरेडी बता ही दूंगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छः, तो ये इसमें आपका जो आंसर आपका होगा आयरन कोर, ठीक है। आपको क्वेश्चन देख लीजिए कि क्वेश्चन है कि स्क्वायरल केज इंडक्शन मोटर में भाग ए का नाम बताइए। तो भाग जो ए है अर्थात ये जो भाग है इस भाग का नाम पूछा है, तो ये किसका है, तो ये आपके सामने है आयरन कोर, अर्थात ये इसका नाम आयरन कोर है, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। दोस्तों ये सब वीडियो बनाने में काफ़ी समय लगा है क्योंकि एक एक क्वेश्चन को लिखना पड़ता है। तो आपसे दोस्तों रिक्वेस्ट है कि एक मोटिवेट करने के लिए एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को ऑन कर ले। मैं डेली डेली आपके लिए एक वीडियो दो वीडियो ज़रूर प्रोवाइड कर रहा हूँ ताकि आपकी तैयारी एक अच्छी तरह से चल सके, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छः है, क्वेश्चन नंबर छः है दोस्तों कि ट्रांजिस्टर में तीन टर्मिनल होते हैं, एमीटर, बेस और तो एक होता है कनेक्टर, ठीक है। तो ये ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये ट्रांजिस्टर की बात पूछ रहा है, तो ट्रांजिस्टर में आप, आप सभी को मालूम होना चाहिए कि तीन टर्मिनल होते हैं, एक एमीटर और बेस, और जो तीसरा बच जाता है वो कनेक्टर होता है, ठीक है। तो इसका option number three right answer आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात है दोस्तों कि यूपीएस प्रणाली में कौन सी बैटरी सर्वाधिक प्रयोग की जाती है, तो लेड एसिड बैटरी जो होती है इसका प्रयोग यूपीएस प्रणाली में सबसे अधिक होता है, ठीक है। तो इसका option number three right answer आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठ है दोस्तों, आपके सामने इस डायोड दिया गया है, ठीक है। ये जो चित्र दिया गया है इसमें पूछ पूछा जाएगा कि ये किस चीज़ का चित्र है, या आपको बनाने के लिए कह दिया जाए कि ये LED डायोड को का चित्र बनाना है आपको, या LED का चित्र बनाना है, तो आप कैसे बनाएंगे। तो ये रहा आपके सामने चित्र और आपको इसको बनाना है, ठीक है। और ये जो एरो का चिन्ह है ये आपको ज़रूरी है देना, ठीक है। तो ये LED का चित्र है, मैंने आंसर भी दे रखा है इसमें ऑप्शन नंबर फोर, अर्थात ये LED का है। इसका पूरा नाम होता है लाइट इमिटिंग डायोड, आपको ये भी ख्याल रखना है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नौ, क्वेश्चन नंबर नौ है दोस्तों कि चित्र में प्रदर्शित युक्ति है। अब ये चित्र आपके सामने है और ये चित्र में आपको पूछा कि ये जो चित्र है ये किसका चित्र है, तो या आपको ऐसे भी क्वेश्चन दे सकता है कि स्टार डेल्टा स्टार का आप चित्र बनाएं, तो आप इसी तरह के चित्र बनाइएगा। और या आपको क्वेश्चन के रूप में दे भी सकता है कि चित्र में प्रदर्शित युक्ति का नाम बताइए, तो आपको इसका नाम भी पूछे तो ये आप चित्र देख लीजिए, ये जो चित्र है ये स्टार डेल्टा स्टार्टर का चित्र है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर दूसरा राइट आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस, निम्न में से कौन सा बेसिक लॉजिक गेट नहीं है? तो जो नंद गेट होता है ये बेसिक लॉजिक गेट के अंतर्गत नहीं आता है, ठीक है। तो इसका option number one right answer आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है दोस्तों कि निम्न में से कौन सी शक्ति संयंत्र युक्ति है? तो ये जो ऑप्शन सभी दिया है ये ऑप्शन आपका सभी आंसर सही होगा, क्योंकि ऑप्शन में मैंने दे रखा है कि ये जो सभी ऑप्शन है ये सही है, ठीक है। तो ये इनमें से शक्ति संयंत्र युक्ति सभी है, ठीक है। आप क्वेश्चन जरूर देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर बारह है दोस्तों कि चित्र में दर्शाए गए वायरिंग ज्वाइंट को पहचानिए। देखिए ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब इसमें आपको ज्वाइंट को पहचानना है या आपको क्वेश्चन दे सकता है कि इस ज्वाइंट को बनाने के लिए भी, और ये पूछ भी सकता है, आपको चित्र दे देगा और पूछ भी सकता है कि ये कौन से ज्वाइंट का वायरिंग है, ठीक है। तो आपको इसको बहुत ध्यान से केयर करना है और ये आपका तीसरा ऑप्शन सही होगा, आज मैरिड ज्वाइंट, ठीक है। तो आपको इस तरह भी क्वेश्चन देख सकता है या क्वेश्चन में पूछ भी सकता है कि मैरिड ज्वाइंट का चित्र बनाइए, ठीक है, और पूरे उसका नामांकन के साथ, तो आप इस तरह बनाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह है दोस्तों कि अल्टरनेटर का कार्य रिक्त स्थान को बदलना है। तो अल्टरनेटर का जो कार्य होता है क्या होता है? आंतरिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलना, ठीक है। तो इसका option number three right answer आ जाएगा। अर्थात अल्टरनेटर का कार्य और जो खाली स्थान है उसमें भरा जाएगा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। दोस्तों ऐसे क्वेश्चन आपको परीक्षाओं में नहीं आते, आपको क्वेश्चन इंग्लिश टू इंग्लिश रहेगा, आपको पढ़कर उसे हिंदी में कन्वर्ट ट्रांसलेट करके आपको खुद उसका आंसर देना पड़ता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौदह है, क्वेश्चन नंबर चौदह है दोस्तों कि चित्र में प्रदर्शित आरेख का नाम बताइए। अब ये आपके सामने चित्र है, ठीक है, और इस चित्र का नाम पूछा है, तो ये किस चीज़ का चित्र है? तो आपको एक डेल्टा टाइप का नज़र आ रहा है चित्र, ठीक है। तो आपको आंसर में देखते हैं तो ये डेल्टा कनेक्शन का ही है, ठीक। यह आपको क्वेश्चन देख सकता है कि डेल्टा कनेक्शन का चित्र बनाइए, ठीक है। तो आप इसी तरह का चित्र बनाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह है दोस्तों कि चित्र में प्रदर्शित सिंबल है। अब ये आपको सिंबल दे दिया है और ये पूछ पूछा भी जा सकता है और पूछा भी गया है कि ये किस चीज़ का सिंबल है। तो सिंपली आपको क्या करना है, तो आपको इसका नाम याद करना है। तो ये किसका है, थर्मोकपल का। या आपको क्वेश्चन दे सकता है कि थर्मोकपल का चित्र बनाइए। दोस्तों इस क्वेश्चन को हमने अनुभव के साथ बनाया है कि ऐसे क्वेश्चन परीक्षाओं में पूछे भी जा सकते हैं, ठीक है। ये 2017 में ये क्वेश्चन पूछे गए हैं और कुछ क्वेश्चन मैंने ऐसे भी लिए हैं जो 2016 के परीक्षा में भी पूछे गए हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16, देखिए ये क्वेश्चन 2018 के परीक्षा में पूछा गया था कि चित्र में प्रदर्शित सर्किट डायग्राम को पहचानिए। या मैंने इसको क्वेश्चन इस तरह बनाया, लेकिन इसमें क्वेश्चन इस तरह था कि इस डायग्राम का नाम दे दिया था। जैसे इस डायग्राम का नाम है ऑटोमेटिक ऑटो transformer स्टार्टर, ठीक है, इसका राइट आंसर आ जाएगा। लेकिन उसमें दिया था क्वेश्चन कि ऑटोमेटिक transformer का चित्र बनाइए, ठीक है, स्टार्टर के साथ। तो मैंने इसको क्वेश्चन इस तरह आपके सामने प्रदर्शित किया कि चित्र में प्रदर्शित सर्किट डायग्राम को पहचानिए, लेकिन इसका आपको चित्र बनाने के लिए आएगा तो आप इसको अच्छे से चित्र बनाइएगा, ठीक है। ये चित्र काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, इसमें आपको पंद्रह नंबर मिलेंगे और ये पंद्रह नंबर आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, क्वेश्चन नंबर सत्रह है दोस्तों कि चित्र में प्रदर्शित वाइंडिंग को पहचानना है, या आपको क्वेश्चन भी दे सकता है कि लैप वाइंडिंग का चित्र बनाइए। तो ये आपके सामने लैप वाइंडिंग है, आप देख लीजिए चित्र। मैं शाम को इस क्वेश्चन पेपर के साथ आपको सॉल्व करके दिखाऊंगा कि आप कैसे इसको बनाएंगे, ठीक है, और ये किस चीज़ का चित्र है और कैसा आपके परीक्षा में पूछा जाता है और क्वेश्चन पेपर कैसा रहता है, क्वेश्चन पेपर के साथ आपको प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। तो ये जो सत्रह का आंसर आ जाएगा, ये किसका लैप वाइंडिंग का है चित्र। आप चित्र एक बार जरूर देख लीजिए। आप जितना हो सके दोस्तों एक वीडियो को दो बार तीन बार देखेंगे आपको रिपीट होता रहेगा, क्योंकि मैंने जिस जितने भी इलेक्ट्रीशियन drawing सॉरी drawing कहते हैं इलेक्ट्रीशियन थ्योरी का क्वेश्चन बनाया है, वो क्वेश्चन परीक्षाओं में पूछे भी गए हैं, ठीक है। और मैं ऐसे ही क्वेश्चन बनाता रहूँगा ताकि आपके लिए हेल्पफुल रहे। क्वेश्चन नंबर अठारह है दोस्तों कि निम्न चित्र में किस प्रकार का विरुद्ध रोधक है। आपके सामने दोस्तों इसका चित्र है, देख लीजिए। ये जो चित्र है ये किसका है, तो ये साइकिल टाइप का चित्र है, ठीक है। और इस चित्र में आपको पूछ सकता है कि इस साइकिल टाइप का चित्र बनाइए, तो आप इसी तरह का चित्र बनाएंगे, ठीक है। देख लीजिए चित्र को अच्छी तरह, और आप जितना हो सके इसको रिवीजन कीजिए, बनाने का प्रयास कीजिए कि अच्छा एक बन सके। और हाँ दोस्तों, आप सुंदर से बनाइएगा, कोई भी आपके जो क्वेश्चन पेपर है आपको answer sheet पर कोई भी गंदगी नहीं होनी चाहिए, अर्थात साफ़ सुथरा आपको बनाना पड़ेगा, ठीक है, तभी आप अच्छे नंबर उठा पाएंगे। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है दोस्तों कि नीचे चित्र में किस प्रकार की सुरक्षा युक्ति को दर्शाया गया है। तो आपके सामने ये जो है ये किस चीज़ का चित्र है, आपको स्वयं देख लीजिए। ये जो चित्र है ये रिले का चित्र है, ठीक है। और आपसे पूछ सकता है कि एक रिले का चित्र बनाइए, क्वेश्चन में पूछ भी सकता है कि रिले का चित्र बनाइए, या आपको दे देगा चित्र और पूछ सकता है कि ये किस चीज़ का रिले है, ठीक है। तो आपको इसको चित्र को आप ध्यान से देख लीजिए, ये रिले का चित्र है। दोस्तों ये वीडियो बनाने का मेरा ये मतलब है कि आप तक इसका दिमाग में बैठ सके कि ऐसे क्वेश्चन परीक्षाओं में आते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर बीस, क्वेश्चन नंबर बीस है कि भवन वायरिंग के लेआउट में उपयोग होने वाला निम्न प्रतीक दर्शाता है। तो ये किस चीज़ का प्रतीक है आपसे पूछा भी जा सकता है या पूछा भी जाएगा या चित्र दे देगा कि ये जो चित्र है ये किस चीज़ का चित्र है। तो ये जो चित्र है ये सॉकेट आउटलेट का है, पंद्रह एम्पियर का ये चित्र है, ठीक है। तो आप इसको केयर कर लें या ध्यान में रख लें, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, भवन वायरिंग के लेआउट में प्रयोग होने वाला निम्न प्रतीक दर्शाता है। तो ये जो है ये लैब का प्रतीक है, आप सभी को पता होना चाहिए, ठीक है, ये लैब का प्रतीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर बाईस है कि चित्र में प्रदर्शित वाइंडिंग को पहचानिए। ये जो वाइंडिंग की गई है ये किस वाइंडिंग की गई है, तो ये जो है ये चैन वाइंडिंग के नाम से इसे हम जानते हैं, ठीक है। तो ये चैन वाइंडिंग है, ठीक है। और आपसे पूछ भी सकता है कि चैन वाइंडिंग का चित्र बनाइए, या आपको चित्र दे सकता है और पूछेगा कि ये किस प्रकार की वाइंडिंग का चित्र है, तो आप इसी तरह का बनाइएगा, ठीक है। आप चाहे तो वीडियो को पुश करके आप अच्छी तरह से इसको देख सकते हैं या बना सकते हैं अपने कॉपी में, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेईस है कि आर्मेचर या रोटर क्या होता है। तो मोटर घूमने घुमाने वाला भाग जो होता है वो आर्मेचर कहलाता है, ठीक है। आर्मेचर या रोटर क्या है, तो ये रोटर जो होता है जो रोटरिंग करता है अर्थात घुमाता है उसे हम रोटर के नाम से जानते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौबीस, निम्न में से कौन सा कंट्रोल पैनल का भाग नहीं है? तो एमसीबी भी कंट्रोल पैनल का भाग नहीं है, फ्यूज भी नहीं और रिले भी नहीं, अर्थात इनमें से कोई भी ऑप्शन सही नहीं है, ठीक है। और दोस्तों बात रही इसका पीडीएफ फाइल डाउनलोड करने का, तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं इसका पीडीएफ भी। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है कि दिए गए transformer का नाम बताइए। ये जो आपका सामने transformer है ये स्टेप अप transformer है, ठीक है। इसका आपको चित्र बनाने की आ सकता है या आपको क्वेश्चन घुमाकर भी देख सकता है कि स्टेप अप transformer का चित्र बनाइए, या चित्र दे देगा और पूछेगा कि इस कौन सा transformer का चित्र है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर छब्बीस, दिए गए रोटर में ए प्रदर्शित करता है, तो ये जो भाग ए है इसका नाम पूछ रहा है कि ये जो है, है ये कौन सा भाग है, तो ये लेमिनेटेड स्टील कोर का भाग है, अर्थात इसका राइट आंसर आ जाएगा वन, लेमिनेटेड कोर स्टील का ये भाग है, ठीक है। यह आपसे पूछ देगा कि ये जो भाग है बी का भी पूछ सकता है, सी का, और इस तरह आपको सभी ये भाग याद करना पड़ेगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है। देखिए ये फर्स्ट सेमेस्टर का क्वेश्चन है, लेकिन आपसे फोर्थ में भी पूछा जा सकता है रिवीजन के लिए कि चित्र में दर्शाए गए वायरिंग ज्वाइंट को पहचानिए। ये आपके पास जो जो ज्वाइंट है ये कौन सा ज्वाइंट है, ठीक है। तो ये जो ब्रिटानिया का ज्वाइंट है, ब्रिटानिया का टी ज्वाइंट है, तो ये ऑप्शन नंबर इसका देखते हैं, ये ऑप्शन नंबर फोर सही हो जाएगा। ये आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि ब्रिटानिया ज्वाइंट का चित्र बनाइए, तो आपको किसी तरह का भी क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है कि transformer के प्रकार है, तो transformer के वोल्टेज transformer, पावर transformer और करंट transformer, तो ये सभी जो है ये transformer के प्रकार हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्न चित्र में किस प्रकार के विरुद्ध रोधक प्रदर्शित हुए हैं, तो ये पिन टाइप का है, ठीक है, ये पिन टाइप का एक इंसुलेटर है, इसका प्रयोग किया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीस है दोस्तों, और इस वीडियो का ये लास्ट क्वेश्चन है। देखिए चित्र में दिया है, चित्र में विभिन्न प्रकार के किस्म टर्मिनलों को दर्शाया गया है, स्पेंड टर्मिनल को पहचानिए, तो स्पेंड टर्मिनल जो है ये ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। drawing वीडियो का ये पहला पार्ट है, दूसरा पार्ट भी आपको जल्द ही मिल जाएगा, उसमें आपको क्वेश्चन के साथ प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है।